जय माता लक्ष्मी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको सात राशियों से संबंधित जानकारी दूंगा। यह सात राशियां बेहद ही शुभ रहने वाली हैं। 25 जुलाई से सात राशियों का भाग्य बहुत ही अच्छा रहने वाला है। श्रावण का महीना रहेगा। भगवान शिव और भगवान विष्णु कृपा करेंगे, जिससे इनके चार कार्य सिद्ध होंगे। यह सात राशियां हर प्रकार के कार्यों में सफलता प्राप्त करेंगी और भगवान प्रसन्न होकर के इनकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। वैसे तो बारह राशि बहुत ही लकी रहने वाली हैं, जिनमें से यह सात राशियां बेहद ही शुभ और भाग्यशाली रहने वाली हैं। भगवान शिव और भगवान विष्णु इनकी हर कार्य को सफल बनाएंगे और रोग और कर्ज से इनको मुक्ति मिलेगी। तो जो भी चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को जरूर दबा दें मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। 25 जुलाई से इन सात राशियों का भाग्य बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपके शरीर में कोई परेशानी थी, कोई बीमारी थी या पैसे की बरकत नहीं हो पा रही थी, कर्ज बढ़ता ही जा रहा है, अनेक प्रकार की मेहनत आप कर रहे हैं लेकिन कर्ज नहीं चुक पा रहा, तो आपको कुछ उपाय भी करने चाहिए। लेकिन यह सात राशियां बहुत ही भाग्यशाली रहेंगी। जब राशि के ऊपर ग्रहण का शुभ योग होता है तो उनकी किस्मत बदलती है। आज ऐसा ही अच्छा योग बन रहा है, यानी आने वाले समय में यह सात राशियां बहुत ही भाग्यशाली और शुभ रहेंगी। इन सात राशियों पर विशेष रूप से ग्रहण की शुभ दृष्टि रहेगी। कई बार आपने देखा होगा कि ऐसा होता है कि अच्छी खासी मेहनत करते हैं, कर्ज नहीं चुक पाता। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि थोड़ी बहुत मेहनत करने पर ही घर में बरकत भी हो जाती है और कर्ज भी चुक जाते हैं। साथ ही अगर किसी व्यक्ति के शरीर में कोई परेशानी रहती है, अनेक प्रकार की वह मेहनत करता है, उसको लाभ नहीं मिल पाता या उनको हर प्रकार के कार्यों में असफलता मिलती है और फिर अचानक उनका भाग्य बदल जाता है, भाग्य परिवर्तन हो जाता है। लोग कहते थे कि कुछ समय पहले ये इतना गरीब था लेकिन पैसे वाला हो गया। ये सब ग्रहण के हिसाब से चलता है। इंसान जैसा कर्म करता है उसी प्रकार से इंसान की किस्मत बदल जाती है। सबसे पहली जो राशि है वह है mesh Rashi. mesh Rashi का भाग्य बहुत ही अच्छा रहेगा। mesh Rashi के ऊपर ग्रहण का शुभ योग जो mesh Rashi को भाग्यशाली बनाएगा। इस राशि की किस्मत बहुत ही अच्छी रहने वाली है। आने वाला समय इनके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, जिससे इनके संतान के कर्ज से मुक्ति के स्वास्थ्य में लाभ मिलेगा और साथ ही इनका व्यापारिक क्षेत्र भी बहुत ही अच्छा रहने वाला है।
लगातार जितना हो सके उतना हनुमान जी की पूजा करते रहें, भगवान शिव की पूजा करते रहें। आने वाला समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। दूसरी जो राशि है वह है Mithun Rashi. Mithun Rashi आने वाले समय में बेहद ही शुभ रहने वाली है। Mithun Rashi के चार कार्य सिद्ध होंगे, कर्ज से मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य में लाभ मिलेगा, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा और साथ ही संतान सुख भी आपको मिलेगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का ज्यादा से ज्यादा जाप करें, आपके हर कार्य सिद्ध होंगे। साथ ही ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। अब आपको क्या करना है वह भी ध्यान से सुनना होगा आपको। पहले मैं राशियों की जानकारी दे देता हूं, फिर उपाय बताऊंगा। तीसरी जो राशि है वह है कर्क राशि। कर्क राशि जुलाई के महीने से बहुत ही अच्छी रहेगी। 25 जुलाई के बाद में कर्क राशि का समय बदल जाएगा और आने वाला समय आपके लिए चार कार्य सिद्ध करेगा, चार खुशखबरी आपको मिलेंगी। कर्ज से मुक्ति मिलेगी, वाहन आदि का सुख आपको मिलेगा, भूमि जायदाद का सुख मिलेगा और साथ ही संतान का सुख भी आपको मिलेगा। बहुत ही अच्छा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। आप भगवान शिव जी की पूजा ज्यादा से ज्यादा करें। अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। कन्या राशि जो बेहद ही अच्छी और शुभ रहेगी। कन्या राशि वालों के भी चार कार्य सिद्ध होंगे। संतान की प्राप्ति, व्यापार में उन्नति, नौकरी में तरक्की और स्वास्थ्य में लाभ। अगली जो राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि भी बहुत ही लकी और भाग्यशाली रहने वाली है। थोड़ी सी मेहनत करोगे लाभ मिलेगा, मेहनत करोगे उसका फल मिलेगा, कर्ज चुकेगा, पैसा भी जुड़ेगा, माता लक्ष्मी की भरपूर कृपा आपके ऊपर रहेगी। अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि, जो बहुत ही अच्छी रहेगी। वृश्चिक राशि वालों के विचार कार्य से दूंगे आप ओम हनुमते नमः इस मंत्र का ज्यादा से ज्यादा जाप करें। सभी राशि वाले प्रति मंगलवार की मंगलवार को हनुमान जी की पूजा जरूर करें। वृश्चिक राशि वालों का कर्ज दूर होगा, भूमि जायदाद का सुख मिलेगा, स्वास्थ्य में लाभ मिलेगा और साथ ही आपके दुश्मनों पर आप विजय प्राप्त करोगे। अगली जो राशि है वह है मकर राशि। मकर राशि जो बहुत ही अच्छी रहने वाली है। शनिदेव की शुभ दृष्टि और साथ ही ग्रहण का शुभ योग जो मकर राशि को भाग्यशाली बनाएगा। इनके भी चार कार्य सिद्ध होंगे, कर्ज से मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य में लाभ और स्थान परिवर्तन के योग रहेंगे। साथ ही संतान का योग भी आपका बनेगा और अच्छी खासी धन की आमदनी भी होगी।
kumbh rashi. kumbh rashi बहुत ही लकी रहने वाली है। कुंभ राशि पर गुरु की शुभ दृष्टि जो कुंभ राशि को भाग्यशाली बनाएगी। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही शुभ और भाग्यशाली रहने वाला है। भगवान की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। संतान का लाभ, कर्ज से मुक्ति, अच्छी खासी तरक्की और प्रमोशन, साथ ही कैरियर से संबंधित जो टेंशन है वह भी आपकी दूर होंगी। आपको क्या करना है कि प्रति सोमवार की सोमवार को चौमुखी दीपक भगवान के सामने जलाना है, भगवान शिव के सामने, और एक दीपक आपको भगवान विष्णु के सामने जलाना है। ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना है। साथ ही आपको एक दीपक हनुमान जी के सामने जलाना है प्रति मंगलवार के मंगलवार को, या प्रतिदिन जलाएं। जिनके शरीर में परेशानी है वह थोड़ा सा गंगा जल हनुमान जी के सामने रखें। ओम हनुमंते नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें और उस मंत्र पानी को फिर पी लें आप हनुमान जी के सामने रख करके, और फिर उस पानी को आपको पी लेना है। जिनके भी स्वास्थ्य में परेशानी रहती है या किसी भी प्रकार की कोई अड़चने हैं, कोई व्याधा है, तो सारी अड़चन और व्याधा दूर हो जाएंगी। स्वास्थ्य में धीरे धीरे लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। बहुत ही अच्छा shubh yog बनेगा और आपके हर कार्य सिद्ध हो जाएंगे। प्रति मंगलवार की मंगलवार को हनुमान जी के चोले चढ़ाना प्रारंभ कर दें। प्रति सोमवार की सोमवार को आपको भगवान शिव जी का अभिषेक करना है और एक मुट्ठी चावल आपको भगवान शिव जी के सामने अर्पण करने हैं। उसके बाद में उसमें से थोड़े से चावल आप ले आएं और दो सिक्के उसमें रख करके उसे आप तिजोरी में रखें। यह आपके लिए अच्छा रहेगा और आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। तो जितना संभव हो सके उतना भगवान शिव जी की पूजा आपको करनी है, जिससे किसी भी प्रकार की जो रुकावटें हैं आपकी सारी रुकावटें दूर हो जाएं और भगवान का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। तो ये कुछ राशियां थी जो बहुत ही भाग्यशाली हैं। भगवान शिव जल्दी अपनी कृपा इनके ऊपर बरसाएंगे और इनके सभी कार्य सिद्ध होंगे। ओम नमः शिवाय।